आज में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ Kia Sonnet जिसमें बहुत जहदा प्रावबलम आती है लोगों को अपने Stereo से लेके इस से पहले भी मैंने आप लोगों को बताया आज अगेंड मैं बताऊंगा क्यों stereo को लेके लोगों को प्रावबलम आती है यह जो ब्लैक वाला इसमें पूरा कप्ड़ा चड़ा हुए एक वाइर वाइट वाले कपलर यह ब्लैक वाला अपना वाइरा जो स्टीडियो के साथ आपको मिलता है तो यहां पर जो है वाइरिंग जो भी हमको करनी होती है बैक कैम्रे की अच्छा बैक कैमरे सके अंदर यहां पर तो वहां भी देख पाओगे क्रूज आ रहा है और यह कुरूज चला गया कुरूज आ रहा है कितने की स्पीड के उपर जाके काम करता है 30 के उपर जाएंगे तो उसके बाद कुरूज यहां पर यूस कर सकते हैं अभी इसके अंदर में आप लोगों को दिखा भी फ्रेम है अपना इसमें जो पहले इशो आ रहा था कि इसके अंदर ना बैक साइड पर इतनी स्पेस नहीं है कि जो डबल दिन वाला अपना आता है अंड्रोइड वो इसके अंदर इंस्टॉल हो सके तो कुछ लोग क्या करते हैं कि इसकी कटिंग कर देते हैं यहां पर यहा पर सोनिक ने बहुत अच्छा काम करा है एक वर संजीत बहुत स्टीरियो भी दिखाओ अपर सोनिक ने क्या काम करा है थोड़ा से समझाओ पीछे की तरफ से यहां पर अंदर गुज जाएगा इस्टीरियो अपना और खाली डिस्प्ले डिस्प्ले सामने रह गई है जैसे देड़ भी होती है यह तो बाकि में जो होता है अपना भाई यह इंबोज दैपूरा अगर कोई हैपर्सोनिक के नाम पर आपको कभी दे बी तो आपकी सारी चीज़ जब जब चेक करें और यह जो है प्राइज मैं आपको बता है विट फ्रेम अपना जाता है 16500 का इसके अ इंदर अपना मैक वाइक सारी चीजब विया सब कुछ है कप्ला ठीक एक तीज़ बता दो माई के प्लेस्मेंट का करने वाले अर्डीन टाइप करने विलकुल ठीक आप कंपनी का आता है वही पर जी तो यहां पर जो है संग्लास ओल्डर इंस्टॉल करने वाले हैं वाले ह यहां पर आपको चीए तो मिल जाएगा बट यहां पर देख पाऊगे कि यह फिटिंग बहुत थोड़ी सी ब्लूस नि देख गया यहां पर अगर आप यहां पर यह पर आ पर कर आएंगे तो मैं आपको ओयम डिजाइन दोँगा यह ब्या का नॉर्मल है जब वहां पास आएंगे इंटीर बनवाने गया नंगे वह के साथ मैं चेंज करूँगा और साथ में इसको भी जो है भीया कि में मैं कॉंसोल को भी करोगा इसके अंदर कूरूस कंट्रों कर दिया है यह अपना ऑपका ख्रेंद के साथ और यह आपका और देखोगे तो फ्रेम की पूरी फिनिशिंग आप लोगो को देखने के लिए लेगी इसके अंदर आ जाता है आपका नीचे की बात करते हैं तो नीचे 70 मैट और फ्लोरिंग को ऑप्शन है वह फ्लोरिंग भीया ने करवाने नहीं है सब्सक्राइब करते हैं तो अगर आप लेते हूं तो मेक शूर अगर आप मेरे जैसे शूस पहें तरीके के जिसके यह पीछे के एंगल बिल्कुल आपके शाप होते हैं या फिर आप ऑफिस जाते हो और आप फॉर्मल शूस पहनते हो तो 2200 के मेंट में इंवेस्ट मत करो अगर साथ लाग की गाड़ी है तो आप थोड़ा अच्छे वाले मेंट डालो ताकि वह फटेन आपके शूस लगने के बाद कॉलिटी वाइज आप लोगों ने काम देखा कैसा है और सारी चीज़ें यहां पर दन हो गई है उपर की तरफ यहां पर लगाए यहां पर चैंज करने का अप्ष्ण होता है वाइड़ी के साथ बटबी हैं गरी के सब्सक्रण कर देंगे उसकी प्लेश्मेंट जो है हमने ओर देज़ाइन मैं यहां पर कर दिए यहां पर आता है original mic इसका तो यहां से जब आप बात करोगे तो काफी अच्छी आवाज भी आने वाली है sound output के लिए इसके अंदर जो है reference भी install करवागे आयते पहले से तो इसमें reference लगे हुए है अगर आप लोग लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं एंप्लिफाय नहीं लगा हुआ पहले loudness कम थी इसके पहले loudness की नहीं थी इसके अंदर अभी जो है loudness अच्छी आ रही है क्योंकि इसका जो output होता है यह 40-45 वाट पर चैनल का होता है और आप sony देखोगे तो उसका 55 का होता है तो इसका उससे कम है बट अगर आप देख रहे आप लोग ने देखा कि इसमें loudness की वात करोंगे तो इस्टीरियो पर ही तना जादा लाउड है तो मैंने एंप के लिए भीया को बोला था बड़ ने बोला कि मेरे को एंप चाहिए नहीं तो अकर आप लोग लगाना चाहते हैं तो एंप भी लगा सकते हो एंप के बाद तो भाई ये नेक्श लेवल ही चले जाएगी चीज और इसको मैं अगर फूल भी कर दूँ इसकी वाल्यूम तो भी आप देख पाऊगे कहीं से आवास फटेगी नहीं एक बारी ब्लो और इसका जीरो करता हूँ मैं बिल्कुल लैक फ्री चल रहा है एच डी वीडियो एसके अंदर जो भी डली होई आई है ये भी आप लोगों ने देखा लैक फ्री है कोई मतलब साउंड में तो कोई दिक्कत ने आएगे कर आप बिना एंप के इसको लगाते हो रिकमेंड़ेंड है मेरी तरफ से अगर आप लोगों कॉम्पोनेंट में इन्वेस्ट कर ले हो अब सीथा चलते हैं बिया के पास और जानता है कि वाड़ी कैसी लगी अब यह ड्राइ अब यहां पर यहां पर पूरा काम हो चुका है इन्टीयर हो जाएगा आपका यह चीज हो जाएगी आपके रेडी एक चीज और भी यह पने पहले कंपनी की तो उसमें क्या दिक्कत आ रही थी वो बता दो यह तो प्रॉपर नहीं थी निपॉन में अच्छा इसकी प्लेट सीधी है उसकी प्लेट ऐसे थी तो नहीं आपा रहा था तो में को बिल्कुल मदा निया है मैंने पूरा लगवा के आट घंटे लगा के फिर उतरवाया है अच्छा तो आपने वैसे यूट्यूब पे वीडियो देखी थी है मारी यूट्यूब से देख्या है मैं हूं ठीक पर हुई यह बारी स्टार्ट हमारी क्रूज और थर्टी बन पर चल रहे है थर्टी बन पर हुई यह बितिकली एखो जैसी दवाएंगे बाई ब्रेक अपना फुल रुख गया हम लोगा के सो यह था अगर आप काम कराना चाहते हो तो अगेन कांटिंग कार्स पर आ सकते हो और जितना भी डिस्काउंट है पॉसिबल वह सारे आपको दिये जाएंगे अपर ब्रेट के बाद लेवर एक्स्टा चार्ज करेंगी यहां पर 2500 के स्टेरिंग कंट्रोल चालू करके दिए इसे रेट पर इतने बड़िया सर्विस नहीं मिल सकती आपको रोल पाउगे रख और बाकि अगर कोई यह वीडियो देखके आना चाहते है रेकमेंट इड़ आप की तरफ से यहां पर से इसके बाद एक फुल वीडियो बनाते है फुल डिटेल वीडियो बना देंगे उसके अंदर काफे सारी चीज़े दिखाएंगे हो सकता है कि आम्प का भी आप प्लैन आप शेयर मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स वाली वीडियो में इंस्टाइग आप पर फोलो करने टाइप करो एम एन अंडर्सकोर बात जितनी वी एक्सेसरीज है सारी आपको मिल जाएगी वट्टैप पर डिटेल्स कॉल करनी है कॉल करो मैसिज करना मैसिज करो प्रेफरीब आओ एक बारी विजिट करो प्राइज लोग पॉलेटी चेक करो उसके बाद आप लोग काम कराओ मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स वाली वीडियो में